च्छटा सुनेहरा गोल्डन अमर अमत ना मनने वाला समण संका नियम यह नियम हमारा बहुत शांदार नियम है कि पंजी करण कभी नहीं आपने सुना होगा कि इसका जो अस्थी पंजर है वो बिखर गया निकल गया फिर आपने एक नॉविल एक उपन्यास पर बना हुआ सीरिल भी देखा होगा पिंजर अस्थी पिंजर को पाली में बोलते हैं अठी पिंजर अठी माने हड़ी हड़ी का पिंजर यानि हड़ी का धांचा फिर आपने देखा होगा कि तोटे को पिंजरे में कैद करते हैं कुछ पिंजरा बोलते हैं, कुछ पिंजरा बोलते हैं तो हड़ी की अंदर जो कैद है या जो पिंजरे के अंदर कैद है वो दौनों पिंजर और पिंजर एक ही बात है पडिक लिया, जो पिंजड़ सब्द है, वो पिंजड़ से ही बना है, और इसी से पिंजड़ा बना है, हड्डियों के धांचे से, और कमाल की बात ये है कि जो पंजी सब्द है, उस से यह सब्द बना है, यानि पंजी का जो मतलब है वो होता है कैद वो होता है पिंजरा पंजी से पिंजरा बना है तो पंजी करन करना यानि कि पिंजरा करन करना कैद में करना यानि किसी चीज को जो पसलियां है उनके बीच में कैद करना दवाना क्योंकि बहुत पुराने समय में जब ना लोहा था, ना सोना था, ना तावा था, यानि धातू नहीं थी, उस समय जब जानवर कहीं मर जाते थे, या मनुस्य कहीं मर जाते थे, तो दो तरह के समसान होते थे, कच्चे और पक्के, कच्चे वाले समसानों में ऐसी डाल दिया कर और पक्के वाले समसानों में जलाया करते थे, तो कच्चे वाले जो समसानों में जानवर और मनुस्य पड़े रहते थे, उनके जो पिंजर हैं वो बिखरे रहते थे, अस्थी पिंजर बोलते थे, हड़ी पिंजर बोलते थे, अठी पिंजर, वहीं से ये सब्द आया, कि अग पंजीकरण हो गया तो वो कैद हो गया तो बेसिकली जो पंजीकरण सब्द है वो किसी चीज को बांधने में किसी चीज को कैद करने में और किसी चीज को बांध कर रखने के लिए इस्तमाल होता है वहां से पंजीकरण बना है और पंजीकरण को उर्दू के अंदर बोलते हैं नी के रागा इक है। Would कराए यह हुए हुकर इसलिए कोई जगए यह कोई वस्तू यह कोई माननेता लेनी हो तो माननेता लेने के लिए हम उसको कहते हैं कि हमारा पंजी करण कर दो हमारा कर दो ताकि हमें माननेता मिल जाए और हम हमेशा दूसरे से अपनी वस्तू अपने आपकी या अपनी जगे की माननेता लेते हैं उसको बोलते हैं पंजी करण की आवसकता क्यों प जो अधिकार है जो मालिकाना हक है वो पूरी दुनिया की निखा में बताना चाहते हैं कि इसके मालिक हम है और ये हमारे मालिकाना हक में है तो वहां वो डिकलेरिशन होता है जब रेश्टर होता है या पंजीकन होता है या वो दर्ज हो जाता है तो अथेंटिक होता है एक सिस करते हैं उस घटना को दर्ज कराते हैं आज के समय कोट मेरिज होती है रेश्टर में दर्ज होती है कहते हैं रेश्टर मेरिज है कोट मेरिज है तो वहां से पंजीकल का सब्द आता है पंजीकल का आर्थ आता है तो जब लोग दर्ज कराते हैं तो दर्ज कराने के लिए जो व की हो जाती है तो व्यक्तिकत दर्ज हो गई चीज वो रिष्टर्ड हो गई वो पंजीक्रित हो गई पर समाज की चीज को कैसे दर्ज कराऊगे और समाज की चीज को कौन दर्ज कराएगा तो समाजिक चीजों का दर्ज कराना या सामाजिक चीजों का पंजी करना या सामाजिक चीजों का रेइस्टेसन कैसे होगा उसका मालिक कौन होगा तो सामाजिक चीजों का रेइस्टेसन कराओगे तो सामाजिक चीजों का रेइस्टेसन में सामाजिक ही समाज ही उसका मालिक होगा नियम है कि जिसकी चीज है उसी के नाम से दर्ज होगी पर यहां घपला हो गया यहां घपला यह हो गया कि जो राया गया था व्यक्ति के तुरूप से लोगों ने उसको सामाजी के रूप से आप कार खई دो आप पैसा कहई दो आप बैंक में पैसा डालो आप अपना वोटरलिश में नाम दर्ज कराओ आप कुछ भी कराओ कोई भी चीज़ कराओ वहाँ आपकी अपनी है आप उसके मालिकन हग है पर सामाज की चीज़ को आप दर्ज करा रहे हो और व्यक्ति के नाम से करा रहे हो, समाज के नाम से नहीं करा रहे हो, ये घपला है और समाज की चीज समाज के नाम से दर्ध हो नहीं सकती क्योंकि ऐसा कोई सिस्टम नहीं है पूरी दुनिया में जब सभी लोगों की सामुएक चीज़ को सभी लोगों के नाम दर्ज हो जाए क्योंकि लोग ही दर्ज करने वाले हैं और लोग ही लोगों की चीज़ है और लोगों के लिए है तो सामाजिक चीज़ें दर्ज नहीं होती तो जब सामाजिक चीजें लोगों ने अपने व्यक्तिकत नाम से दर्ज करा ली तो पंजी करण का सिस्टम फेल हो गया तो पंजी करण में करपसन हो गई तो पंजी करण में वेबचार हो गया तो पंजी करण या रेष्टेसन या दर्ज वो जो भी था वो सब बेकार हो गया और उसका नुकसान हो गया इस पंजी करण का खेल इतना जादा लोगों ने चलाया कि लोगों ने सामाजिक संग्ठन बनाए और सामाजिक संग्ठन बनाके लोगों को यकिन दिलाने के लिए कि देखो ये सामाजिक संग्ठन है और ये समाज के हैं और हम इसका रेश्टरिसन करा रहे हैं पर अर्थ तो इसका उल्टा है अगर सामाजिक संग्ठन है और सामाज के नाम से दर्ज करा रहे हैं तो फिर सामाज के लिए दर्ज होना चाहिए व्यक्ति के नान नाम से क्यों दर्ज है मालिका ना हग तो व्यक्ति का है एक व्यक्ति दो व्यक्ति चार व्यक्ति गुट बना के गए और उनोंने एक रेश्टरेसन करा लिया और रेश्टरेसन का नियम भी बना लिया कानून भी बना लिया और सामाजिक प्रॉपर्टी को सामाजिक चीज को समाज पूरे को अपने नाम से दर्ज करा लाए और उसके मालिक बन गे चार छे लोग उसके मालिक बन गे और उसकी देखा देखी बहुत साई लोग ऐसे मालिक बन गे ऐसे ही सरकारी करमचानियों के संठने दर्ज हुए तो यह जो दर्जा चलता है जो लोग दर्ज कराते हैं इसका परपज हो गया क्यों कराते हो वही सामाजिक प्रपरटी अपने नाम से दर्ज क्यों कराते हो लोगों ने जो धम है जो कभी दर्ज नहीं होना चाहिए जो कभी रिश्टर्ड नहीं होना चाहिए जिसका कभ चीजों का पंजीकर समझ में आता है एंजीयों का पंजीकर रेश्टेसन समझ में आता है जो ट्रस्ट हैं उनका रेश्टेसन समझ में आता है सरकारी करमचारियों का रेश्टेसन समझ में आता है राजनीतिक लोगों का क्यों क्यों कि राजनीतिक लोग कुछ डिमांड करते ह हैं कुछ मांगते हैं कुछ उनको राइट चाहिए कुछ अधिकार चाहिए गौर्मेंट से तो सरकार का नियम है कि अगर सरकार में आना है और सरकार के लिए काम करना है या सरकार में कोई अधिकार चाहिए या सरकार में कई पद पूश चाहिए तो आपको सरकारी न्ययब मानने पड़ेंगे और राजनितिक चुनाप का सरकारी नियम है कि आपको पहले पंजिक्रल कराना पड़ेगा तो राजनितिक पार्टियों का पंजिकल होता है जायज है चलेगा जो NGO है और जो फारंटेशन है ट्रस्ट हैं, वो सरकार से अनुदान लेती हैं, पैसा लेती हैं, तो पैसा लेंगी, अनुदान लेंगी, खाता खुलवाएंगी, तो उनका registration जायज है, उनको registration कराना चाहिए, वो बिना registration के चल नहीं सकती, क्योंकि उनको पैसा चाहिए, उनको कोई मानता चाहिए, जो सरकार कि सरकारी करम्चारी के संग्ठन हैं उनका रीजन से डिमांड करते हैं मांगते हैं उनको ईक करते हैं वह लेटर लिकते हैं उसाइधर को साधन को भी MLA MP से पैसा चाहिए या कहीना कुछ ना चाहिए या बैंक के एकाउंट चाहिए लोगों से पैसा लेने के लिए इसलिए जो सामाजिक संग्ठने वो भी रेइस्टर कराते हैं ये गारंटी देने के लिए कि हमारा बैंक में एकाउंट खुल जाए ताकि लोगों से पैसा आए उनको भी चाहिए और जो धम के लोग हैं उन्हें क्या चाहिए पर वो भी स्लाइड में लग गए उन्होंने भी अपने अपने रेइश्टर करा लिए और असमानता में आगे और अपने आपको बहुत छोटा कर लिया जो बुद्ध जो उनके भिकू कभी राजा के आगे जु से बड़ा होता है इससे बड़ी कोई जानकारी नहीं जानकारी को सलाम है वो उनके अनुयाई आज के भिकू राजाओं से भीक मांगने के लिए अपने बैंक एकाउट खोलते हैं और खुद पदादीकारी बनगे जबकि पदादीकारी का नियम नहीं है और रेइश्टर कर है ये भी चलेगा क्योंकि कुछ लेना है तो आपने कराना पड़ेगा पर संग क्यों रेइश्टर होगा संग को क्यों रेइश्टर कराना चाहिए संग क्या चाहता है संग की कौन से डिमांड है राजनीती में संग जाएगा नहीं तो कॉलम खतम हो गया राजनीती का जब राजनीती में जाना ही नहीं है, तो किसी के हाथ जोड़ने नहीं है, तो राजनीती में जाएगा नहीं, तो रेइस्टर कराने की आउशकता नहीं, पैसा किसी से लेगा नहीं, तो एकाउंट नहीं खोलेगा, तो रेइस्टरेशन क्यों कराना है, सरकार के आगे जाके कभी ख अशक्ता है तो क्या जरूरत है तो क्यों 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 करेगा इसलिए दुनिया का कोई भी संग रिष्ट्रड नहीं हुआ कोई भी संग यह संगों के नियम पे अगर चलोगे तो live कि आँ सकता नहीं कि अगर किशी ने संग को रेइस्टर्ट करा लिया फिर वो संग नहीं है फिर वो संग्ठन हो गया संस्ता हो गई एंजी हो गया वो ट्रस्ट हो गया वो कुछ भी हो सकता है पर वो संग नहीं है इसलिए संगों के रेइस्टरेशन पुराने समय राजा के दरवार में भी नहीं हुए संगों के रेइस् कि उन्होंने संग को पढ़ा या नहीं पढ़ा पर जो भी व्यक्ति सचे मन से अच्छे मन से और अपने महापुर्सों को समझते हुए काम करेगा कोई भी चाहे वो महापुर्सों की किताब पढ़े या ना पढ़े चाहे महापुर्सों कोई गंत पढ़े या ना पढ़े चाह यहां एक सो अनत्र संगी बैठे हुए हैं, वो जानते हैं इस बात को, पिछले दो साल से वो समझ रहे हैं, कि नियम कैसे अपने आप निकलते हैं, और अब तो बहुत सारे नियम अपने आप निकल के आने लगे हैं, क्योंकि सारे संगी होते जा रहे हैं, पूरे भारत में चलता है और जो सम्मिधान के अंदर भी संग है और जो और जो कोई व्यक्ति संग की बात करेगा वो सारे नियम एक से होंगे उनमें एक भी नियम अंतर नहीं होगा बस सब्सुक्रािबäus अंग्री जी का सकता है उडू का सकता है अर्वी का सकता है तो सहाब कासिराम को पता नहीं मैं कहने सकता क्योंकि कभी मैंने पढ़ा नहीं हो भी सकती है जानकरी थोड़ी बहुत हो सकता ना भी हो पर उन्होंने काम संग के आधार पर ही किया और कहा कि अब हम बाम से बनाएंगे नाम अलग है पर उसका registration नहीं कराएंगे हमको उसको registration कराने की आवशकता नहीं है हम पैसा लेंगे पर पैसा लेकि हाथ क्याथ खतम करतेंगे, account बाद में registration के बाद में खुला है उन्होंने नीती बनाई कि वो जैसे जैसे काम करते जाएंगे वैसे वैसे नियम बनते जाएंगे, वो ऐसी बना रहे थे, सब कुछ ठीक चलना था, कोई दिक्कत नहीं थी, पर कुछ लोगों ने संग की आइडिलोजी को या बामसिफ की आइडिलोजी को समझने में असफलता पाई, समझने पाए, अपने पद में, पोस्ट में, मंच में, माला में, माइक में, या इनसीकॉर्टी होती आदमी को, और या बेफकुफी भी होती है, इनसीकॉर्टी ये होती है, कि अरे हमारा क्या होगा, ये आदमी तो देता बन गया, और बेफकुफी ये होती है, कि वो संग को बिना समझे, ये दावा करता है, कि मैं संग को समझ ग तोड़ दिया और तोड़ने के बाद सबसे पहला काम क्या किया उसका पंजिकन करा दिया और उसको देखा देखी भूत लोगों ने पंजिकन करा दिये नाम लग लग है किसीने बहुजन किसीने बाम सेव, किसी ने मूल निवासी, किसी ने अर्जा, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ, बहुत सारे संग और बहुत सारे बहुजन चलते हैं आज कल सब के रेश्टेशन हुए और जितने संग्ठन हैं चाए वो धम के संग्ठन हैं चाए वो मठ हैं क्योंकि भिक्कों भी चंदा लेते हैं उन्होंने जमीने खरी दी हैं तो उनको रेश्टेशन नंबर चाहिए उनको रेश्टेशन बॉड़ी चाहिए उन्होंने मठ बनाए हैं चाहे वो लड़कों के दलबल हैं चाहे वो सरकारी करमचारी हैं चाहे कोई भी है सबने लोग है उनकी बात कर रहा हूं वैसे तो 120 करोड़ लोग है तो किसी भी डिस्टिक के रिष्टार ओफिसम चले जाओ सारे वही मिलेंगे आपको महापुर्सों के जैभीम नमबुद्धाय फलाना संग ये संग सम्राटा सो जोतिवा फुले दुनिया भर के सारे स्रमडों के मह क्यों रिष्टर है और रिष्टर की लोग ऐसे जाने दिप लेखाऊ नबर है और इस को शो करते हैं अप्ना बनाएंगे तो सबसे पहले अपनी गारंटी देंगे कि देखो सरकार ने हम क्यों मानता दे रखी और यह हमारा नंबर है पर 29 लाक संग्षण रेश्टर सारे रेश्टर संक्षणों से भला होना होता पंजीकरत संक्षणों से भला होना होता तो सारे अधिकार बढ़ गए होते सम्विधार में जो अधिकार रेगे वो भी आगे होते और हमको यहां एकसरसाइज नहीं करनी पड़ती यहां मत्हा खुरी नहीं करनी पड़ती और किसी भी हलत में सारे लोगों को अब तक रोजगार और सब चीज़ें मिल चुकी होती पर अधिकार तो सारे चले गए चीज़े तो सारी चली गए सब लोगों के रेश्टर्ड संग्ठन थे फिर भी चीज़ें चली गए इसका मत्दब रेश्टर्ड कराने में कुछ जादू वादू नहीं है पंजी कराने से कुछ होता हाता नहीं है आप अगर अपना नाम दर्ज करा लो सोसाइटी एक्ट के अंदर तो उससे कुछ नहीं भला होने वाला तो इससे भला तो वो ही था जो साब कासी राद्बी ने अन्रेश्टर्ड किया कम से काम तो बड़ी चलता था पर जिनके संग रेश्टर्ड नहीं है वो तो मालिक है वो तो पूरी दुनिया में राज कर रहे है उनके बच्चे तो मोज कर रहे है और वो तो सांसे नहीं लिखते बलकर संग अपना परचार भी नहीं करते हमें तो फिर भी परचार करना पड़ रहा है क्योंकि हमें पुराना संग बताना पड़ रहा है और लोगों तक जाना पड़ रहा है और हमारे पास समय की कमी है हमाई लोग अधिकतर ठक गए हैं बोड़े हो गए हैं इसलिए कुछ जोस आना चाहिए तो ज़्यादा भाग दोल करनी पड़ रही है पर संग तो चुपचाप काम करते है हमें फिर भी शोर मचा के काम करना पड़ रहा है पर करने की मजबूरी है पर संग ऐसा करते नहीं है संग शांती से काम करते हैं और चुपचाप बहुत काम कर जाते हैं पर वो स्टेज भी आएगी कि जब हम चुपचाप काम करेंगे और सोर मचानी के अफसकनी पर पहले संग इतना मजबूत हो जाए लोग इतने खटे हो जाए कि हम चुपचाप काम करने की स्रीनी में आ जाए अभी हम महां है नहीं इसलिए हमको वीडियो बनानी पड़ रही है इसलिए हमको डेली बैठना पड़ रहा है इसलिए हमको पोस्टर डल लगाने पड़ रहा है इसलिए हमको समलगंद बाठना पड़ रहा है इसलिए हमको कलेंडर बाठने पड़ रहा है इसलिए हम एस्टी कर लगाने पड़ रहे है पर यह धीदरे काम उसी रूप में आ ज शक नहीं है. इसलिए रेश्टर कराने की कोई आवसक्ता कहीं पड़ती नहीं. क्योंकि अगर आपने रेश्टर करा लिया, तो इसके बहुत दुखत परणाम होंगे. जो व्यक्ति खुद संग्धर बनाते हैं, दो-चार व्यक्ति होते हैं, वो अपने रिजदारों को, यारों, प्यारों को, दोस्तों को उसमें रख लेते हैं, और रेश्टर करा लेते हैं, रेश्टर कराने के बाद बोड़ी अपने पास रखते हैं, यब पहले से रेश्टर चल रहा हो, तो उसके अपने आ रेश्टर्ड बॉड़ी हमेंसा तूटती है रेश्टर्ड बॉड़ी जो भी बनेगी रेश्टर्ड संता जो भी बनेगी उसी गारंटी है कि वो तूटेगी क्यों तूटेगी क्योंकि उसकी नीव ही मालिकाना हक पर रखी हुई है और मालिक जब बढ़ेंगे तो जाहर सी ब पक्का कराते हैं कोगई ख़ुद तोड के लाई थे डर रहता था कि तोड कला है तो हमारी ना तूट जायु कि रिष्टाव कर आई पर वह तूट गई पर breakfast करा राए फिर तूट गई इसलिए रेश्टर्ड बॉडी हमेंसा टूटे ही की टूटेगी उसके टुकड़े होंगे होंगे क्योंकि उसकी नियत अच्छी नहीं होती है उसके अंदर मालिकाना हक्का और संस्थापक अध्यश्का जो रुतवा होता है उसको कोई खोना नहीं चाहता और उपर से जो चंदे का पैसा आता है वो तो कमाल है जिन लोगोंने चंदे के पैसे में दावत उडाई है जिन लोगोंने चंदे के पैसे से होटल मैश की है जिन लोगोंने चंदे के पैसे से गाड़ी में बटल भरवाया है गाड़ियां खरीदी हैं जो लोग चंदे के पैसे से जहाज में उड़ते हैं, जो लोग चंदे के पैसे से अपने घर में लगाते हैं, जो लोग चंदे के पैसे से प्रॉपर्टियां खरिते हैं, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से अपनी घरों में FD करा लिये अपनी, जिन लोगों ने चंदे के प पूरे देश में घूमते रहते हैं, जहाज के टिकेटे उन्हें मिलते रहते हैं, वो लोग नहीं मानने वाले, वो क्यों मानेंगे, बहुत बढ़िया धंदा है, इससे अच्छा कोई बेरोजगार कोई धंदा नहीं है, कोई भी संक्टन खोल लो, उसको रेश्टर करा लो, र पोश्ट होती है, वो पहले दिन से होती है, क्योंकि जब रेश्टार एक्ट के हैं जाते हैं, रेश्टार के हैं जाते हैं, तो वो कम से कम साथ या नौ पद लेता है, पोश्ट लेता है आप से, उसमें आपको एक प्रधान बनाना होगा, एक जनरल सेक्रटी बनाना होगा, एक केशर, ये तीन पत्तों कम से कम होते हैं, उसके बाद में एग्जिबूटि बॉड़ी के मेंबर हैं, वो सब बनाने होते हैं, साथ या नौ लोगों की कमपसरी मेंबर सी पूनी चाहिए, उसमें सारे मिलागे, तो वो जो पत्त मिलते हैं, वो मालिकाना हका बटवारा होते हैं, प्रधान के पास बड़ा अधिकार है, उसको बड़ा हिस्सा मिलता है, जैसा उसनों ने संभिधान में लिखा, केशेर को थोड़ा कम हिस्सा मिलता है, जो सची बगरा बनते हैं, उनको थोड़ा कम मिलता है, तो क्या होता है, जब भी वो संस्था थोली बढ़ती है, उ जगड़ा कराता है या गौर्मेंट जगड़ा कराती है एंडिविस्टर जगड़ा कराता है तो उसके किसी आदमी को तोड़ते हैं जो पदादिगारी होता है प्रिधान को तोड़ेंगे या जनल सेक्ट को तोड़ेंगे या कैशर को तोड़ेंगे या सची को तोड़ेंगे और उससे कहते हैं तू आजा तू हमारी बतमान और वो वहाँ से चला आता है क्योंकि उसके पास पद है उस पद के दम पर वो अपनी पोजिशन को देता है और उसका पैसा लेता है तो जितने भी राजनेतिक संग्ठन है जितने भी सामाजिक संग्ठन है उनमें जो तोड़ तो वैसी पिश जाते हैं चक्की में, जैसे गेहूं के साथ मैं गुन पिश जाता है, उन्हें विचारों को पता ही नहीं कि उनका नेता कहीं बिक गया, तूट गया, फूट गया, चला गया, और वो नेता भढ़काता है और आम आदमियों के दो टुक लेता है, कुछ अपनी अधर बिशता है, उन्हें पता ही नी क्या हुआ, प्रफ लेता है, उनके साथ, तो पद नहीं होगा, तो टोड के जाओ, क्या कर लेगा कोई, अगर upright नहीं है, तो क्या करेगा, इसलिए वो टूटते हैं, तो कैसीर भाग जाता है पैसा लेकर, या वो खर्च कर लेता है, और कैसियर दुनिया भर का हिसाब जानता है कि प्रधान को कप पैसा दिया था और जलर सेग्डिव कप पैसा दिया और इसके घर में कमोट सेगल आई थी और इसके घर में कप कार आई थी और ये वाली कार्ड तो संस्ता की थी जो इसके घर में चल रही है और ये जो घर जाते हैं अपने परिवार को सेटल करते हैं और उसी में उसको वारिशना हग दे जाते हैं यह पंजी करण के सबसे बड़े नुकसान है पंजी करत कोई भी संग्ठन या कोई भी संस्था या कोई भी राजनितिक पार्टी की आयू जादा नहीं होती उसकी उम्र जादा नहीं होती क्योंकि जो मालिक होते हैं, जब वो बुड़े होते हैं तो उनको चिंता हो जाती है , उनके बच्चों का क्या होगा program ए्फिर उनको कोई समाज वमाज , संस्था वंस नहीं दिखाए देती है, उनको समाज ने पैसे देने की कलती करी और रिश्टर्ट बोड़ियों ने को जमीन जाज़त खे दी फिर वो आखरी है फिर वो आगे काम नहीं करती चाहे वो अमिट का भावन हैं चाहे को बुद्ध बिहार है चाहे को जमीन है देख सकते इसके उधारण बावा साब के बनाये अनके उधारण देख सकते हैं और बुद्ध की जमीन थी या हुगाज कल का भी देख सकते हैं कई न कहीं महले मिल जाता है के उसने वो पछता रहता है क्योंकि पंगी करत स सिच्टम है जो पजी करत संस्ता है जब पैसा इकतारण करताओ प्र टिए ल roared टो खो Ear agenda करके कोई जमिन खरती है तो सरकार कहती है मालिक का नाम दो क्योंकि सरकार सामाजिक प्रॉपर्टी को समाज के नाम नहीं रिष्ट्र करती है ऐसा कोई सिधानत नहीं है हमारे पास ऐसा कोई नियम नहीं है कि जब हम यह कह सकें कि 120 करोड़ों की संपत्ती 120 क्रोड के नाम ही रिष्टर कराई जाती है जितनी भी संस्ता है वह 120 क्रोड लोगों से पैसे लेती है पर जब रिष्टरेशन की बात आती है रिष्टार के हैं तो वह व्यक्ति का नाम देते हैं जिसको कहते हैं सिग्नेटरी अथरॉर्टी है वह होता सिग्नेट से हैं बस उसके बाद लोग माईस हुआते हैं दौर भग जाते हैं और फिर दलाल मिल मलाके उस जमीन को बेच लेते हैं उने पर दामों में बिख जाती है सबका यह हाल होता है तो पंजी करण का फाइदा नहीं है पंजी करण का हमारे लिए नुकसान है और यह नुकसान हम आनंद आकरी भिक्कु मत बन जाना आकरी भिक्कु मतलब कभी इसके सारे मालिक बन जाओ और भिक्कु ना बनाओ यह समाज की प्रॉपरटी है तो बनाते रहना चलते रहना बनाते रहना चलते रहना यह काम ऐसी चलता रहेगा बिहार मिला उनको कई बिहार मिले जो उनको में मिले पर वो महक में होते हैं सरकार के वो पबिलिक के होते हैं가요 एँ पबिलिक, for the public, of the public पब्लिक के पैसे से बनते हैं जो बैंकों में पैसा जमा होता है वो पब्लिक का पैसा जमा होता है सरकार जो प्रोपरटी बनाती है वो सरकार के नाम से बनाती है वो विक्ति के नाम से नहीं बनाती है उसका officer security authority होता है पर officer temporary होता है और officer अपने नाम कर नहीं सकता तो सरकारी system है या भिक्कू का system है या पुराना समल का system है ये सारे system ये बताते हैं कि अगर पंजीकरण होना है तो समाज की property का समाज के नाम होना चाहिए जिसकी विवस्ता बावस आपने समिधान में की पर समाज क property का अगर व्यक्तिकत नाम से होता है तो पंजीकरण जहर हो जाता है पर संगों के पंजीकरण नहीं होते कभी आज तक किष्टी में किसी भी संग का पंजीकरण नहीं होता और हो नहीं सकता क्योंकि संग इन सब चीजों से परह होते हैं वो ना पैसा इखटा करते हैं ना ज प्रियर्मन परिणाम है वो बाद में आया है, पहले लोग इखटे हुए है, ऐसा कोई संग नहीं है, जिसके अंदर लोगों ने पहले पैसा इखटा किया हो, या पहले जमीन इखटी की हो, या पहले सरकार बनाई हो, या पहले सत्ता ली हो, पहले उन्होंने लोग इखटे कि किये लोगोंने फैसला किया लोगोंने अपने अपने काम किये जो लोगोंने चाहा फिर वो किया चाहे वो उन्होंने अपना धर्म बढ़ाया चाहे उन्होंने पैसा बढ़ाया चाहे उन्होंने सरकार बढ़ाई चाहे उन्होंने जमीने बढ़ाई चाहे उन्होंने सब कुछ बढ़ाया, पर सबसे पहले उन्होंने आदमी बढ़ाये, लोग बढ़ाये, इसलिए लोगों को इखटा करोगे, तो सब चीज़ इखटी हो जाएगी, और लोगों को छोड़के कुछ भी इखटा करोगे, वो सब बरबात हो जाएगा, हमारे संग्ठनों ने लोग इखटे न अपने लोगों से, चंदा किसका खा रहे हैं, आपने लोगों का, जिनको इखटा करना है, जिनका वैलिफिर करना है, उन्हीं का नुक्सान कर रहे हैं, इसलिए संगों के अंदर पंजीकरण नहीं नहीं होते, और कभी भी रेश्टेसन नहीं हो सकता, रेश्टेसन का जो प लिकानाहक कभी बन नहीं सकता इसलिए ये जो नियम हमारा है कि हम संग को कभी भी पिंजड़े में नहीं बांद सकते उसको किसी बहात में पिंजड़े में कैद नहीं कर सकते संग स्वतंत विचारों का होता है संग सबको सवतंत करता है सबको आजादी देता है संग कभी किसी व्यक्ति पे कोई भी अपनी पर्सनल राय नहीं थोपता, उस पे हमेंसा सामुइक होती है, आपने क्या करना है, क्या खाना है, क्या पीना है, शादी किस्से करनी है, भासा कौन सी बोलनी है, बाल कैसे रखने है, मूच कैसी रखनी है, नाना कब है, रोना कब है, खाना कब है, पीना कब है, नाचना कब है, जाना कब है, शादी कब करनी है, ये संगर के काम नहीं होते, संगर का काम होता है, सारे लोगों को इखटा रहना है, सारे लोगों को इखटे होने के नियम मानने है, संगर सिर्फ इखटे होने के नियम देता है, इसके लावा कोई नियम नहीं दे और उन्हों नियों पर चलने के लिए वो खड़ा रहता है जैसे मिलिटरी पुलिस खड़ी रहती है जो मिलिटरी पुलिस होती है उसका मिलिटरी का आदमी अगर कोई गलती करता है तो मिलिटरी पुलिस में उसका केज चलता है मिलिटरी पुलिस उसको पकड़ के ले जाती है वो ऐसे ही संग अपने संगियों की तरफ देखवाल करता है किसने नियम तो नहीं तोड़ा, किसने नियम तोड़ा हो तो उसको दंड मिलेगा दंड कुछ भी हो सकता है जो हाउस बैठे पर वो ध्यान रखता है इसलिए जिन-जिन लोग लोगों ने भी पंचीकन कराए उन्होंने समाज को खूब जंग के धूका दिया इतना जंग के धूका दिया, कि समाज ने कभी उनसे पूछा भी नहीं कि अगर रेच्टर्डी था और तेरा पक्का काम था तो फिर काम बना क्यों नहीं और ये तने सारे रेच्टरेशन किसली है एक ही तरह के क्यों संगों के अंदर ये बातें कोई पूछता नहीं अगर पूछ लेते तो आज ये इस्तिति नहीं होती इसलिए कोई पंजीकरण कहता है कि पंजीकरण होना चाहिए या कहिवा लोग आते हैं जो कहते हैं रेच्टर्ड तो होना चाहिए आज तक ये नहीं बता पाएँ वो कि क्यों होना चाहिए जिस सरकार पे और जिस मानता पे जो संग के पीछे बनती है यानि सरकारें कभी भी संग से बड़ी नहीं हो सकती तो आप अपने संग का उन मानताओं से कैसे रेश्टन करा सकते हो जिनको आप खुद बनाते हो संग खुद सरकार बनाता है संग खुद सारे काम करता है और आप उनी से जाके मानता लोगे ये तो ठीक ऐसे है जैसे कोई बाप अपने बेटे से जाके अपने बाप होने की मानता ले तो अगर आपको बाप होने की मानता अपने बेटे से चाहिए तो पंजीकरण नहीं करेंगे, अगर मेरे किसी वक्त अबे में कोई भूल चुक हुई हो तो संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संग नमामी, संग नमामी, संग नमामी